हेलो फ्रेंज, दोस्ता आपने अक्सर देखा होगा कि पतियों के मन में हमेशा ये बाते चलती रहती हैं कि वो अपनी वाइफ को किस तरीके से खुश करी इसलिए आज की ये वीडियो उन्हें हस्बेंस के लिए है दोस्ता अगर आप चाहते हैं कि आप भी अपनी वाइफ का सही तरीके से सहारा बने और उन्हें हमेशा खुश रखें ताकि आपका रिलेशन्शिप हमेशा मजबूत बना रहे तो आपको ये वीडियो देखने की ज दोस्तो अपनी वाइफ को खुश करने के लिए जरूरी नहीं है कि आपको केवर बाहर जाकर आफिस में पैसे ही कमाने हैं कुछ छोटे छोटे एफर्ट भी आपको अपनी बीवी के और करीब ले जा सकते हैं और आपके रिष्टे को मजबूत बना सकते हैं जैसे कि आप हम की आती है तो उस समय महिलाएं ये ज्यादा दोड़भाग करती हैं फिर चाहे वो सुभे सुभे नाश्ता बनाना हो या फिर ठक आहार कर ऑफिस से आने के बाद खाना बनाना हो इसलिए अगर आप भी वर्किंग है और अपकी वाइफ भी वर्किंग है तो आप उनकी मदद कर सकते हैं और उनकी मदद करने के लिए आप एक टाइम का खाना खुद बना सकते हैं फिर चाहे तो आप सुभे का खाना बना दीजे या फिर शाम फिर शाम का खाना बना दीजे हमेशा नाश्ता या फिर दिनर बनाते समय इस बात को ज़रूर धान में रखिए कि आपकी व काजो में भी अपनी वाइफ की मदद करें हम यह नहीं किया रहे हैं कि आप सारी काम को आपने ऊपर ठेक ओवर कर लें लेकिन थोड़ी बहुत मदद आप अपनी वाइफ की करेंगे तो आपका समय भी एक साथ बीते का और अच्छा बीते का इसी के साथ साथ आप चाहें तो उने शॉपिंग पर लेकर जा सकते हैं वीकन पर घूमने जा सकते हैं या फिर उनके लिए गान अगा सकते हैं उन्हें तौफे दे सकते हैं लड़कियों को तौफे काफी पसंद होते हैं यह सारी ट्रिक्स लड़कियों पर काफी अच्छे तरीके से वर्ग कर सकती हैं लेक तो इन आसान सी चीजों को अच्छी mentality और positive thinking के साथ अपनी wife के सामने प्रेजेंट करिए ताकि आप उन्हें खुछ भी कर सके और अपने relationship को मजबूत भी बना सके मेरी beauty और health से related videos को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजे